Hello friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, आज हम thyristor फैमिली के एक कंपोनेंट SCR के बारे में डिस्कस करेंगे। दोस्तों, Power electronics में हाई पावर को कंट्रोल करने के लिए Electronics device के बारे में हम डिस्कस करेंगे, उसके बारे में हम स्टडी करेंगे। ये एसी पावर और डीसी पावर को कंट्रोल कर सकता है। Power electronics में हम thyristor फैमिली के बारे में आज SCR को डिस्कस करेंगे। SCR एक सेमीकंडक्टर डिवाइस होती है जिसका फुल फॉर्म होता है Silicon Controlled Rectifier. तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं thyristor क्या होता है। तो thyristor device semiconductor material से बनाई जाती है। ये Electronics device होती हैं। thyristor में तीन या तीन से अधिक जंक्शन होते हैं। तीन जंक्शन होने के कारण thyristor में फोर लेयर होती हैं, इसमें चार लेयर होती हैं या चार से ज़्यादा भी हो सकती हैं। इस प्रकार ये thyristor एक फोर लेयर वाली P N P N device होती है। जैसे ट्रांजिस्टर में हम हमारी तीन तीन टर्मिनल होते हैं ना, और तीन डिवाइस होती हैं पी एन पी, इसी तरह से वो उसमें थ्री लेयर होती हैं और हमारा thyristor में फोर लेयर होती है। thyristor को हाई वोल्टेज, हाई करंट या हाई पावर पर वर्क करने के लिए डिज़ाइन किया गया है। आजकल लगभग सभी कंट्रोल सर्किट में जहां पर हाई वोल्टेज, हाई करंट पर फास्ट स्विचिंग की रिक्वायरमेंट होती है, वहां पर thyristor का यूज़ किया जाता है। तो सिंपल सी बात है, हाई वोल्टेज और हाई करंट पर और हाई फ्रिक्वेंसी पर जहां फास्ट स्विचिंग की ज़रूरत होती है, वहां पर हम thyristor का यूज करते हैं। तो ये तो हो गया thyristor के बारे में। और ये क्या है, एक्यूरेट, इनका ऑपरेशन जो है वो एक्यूरेट होता है, ये काफ़ी रिलायबल होते हैं, simple in handling, low cost, small size, इन सभी की वजह से कंट्रोल सर्किट में thyristor का यूज़ किया जाता है। इसका यूज जो है एसी डीसी मोटर की स्पीड कंट्रोल करने के लिए, इंडक्शन हीटिंग के लिए, पावर ट्रांसमिशन में, पावर कंट्रोल में, ये एसी डीसी किसी टाइप का भी पावर कंट्रोल कर सकता है। एयरक्राफ्ट में, computer, TV, power supply, inverter, S M P S, इन सभी सर्किटों में thyristor का यूज किया जाता है। thyristor फैमिली में डिफरेंट टाइप की डिवाइस आती हैं जो कि टू टर्मिनल, थ्री टर्मिनल, फोर और फाइव टर्मिनल की हो सकती हैं। तो ये जो P N type semiconductor material की लेयर से बनी होती हैं। आज हम SCR के बारे में बात करेंगे। और ये जो thyristor फैमिली के कुछ इंपॉर्टेंट कंपोनेंट के बारे में हमने बताया, ये SCR है, मीन Silicon Controlled Rectifier, मतलब सिलिकॉन का बना होता है, इसको हम कंट्रोल कर सकते हैं। और ये रेक्टिफायर है, मीन्स रेक्टिफायर क्या करता है, एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है। दोस्तों, ये SCR का सिंबल बना हुआ है जिसमें एनोड, कैथोड और ये गेट, ये एकदम डायोड की तरह होता है, बस इसमें गेट टर्मिनल बना दिया जाता है। दूसरा हमारा कंपोनेंट है ट्रायक है, इसमें भी तीन टर्मिनल होते हैं और ये डायक है, डायक में दो टर्मिनल होते हैं। ये हमारा थ्री टर्मिनल हो गया, ये हमारा थ्री टर्मिनल हो गया, ये हमारा टू टर्मिनल हो गया। इसी तरह से सिलिकॉन कंट्रोल्ड स्विच है, इसमें फोर टर्मिनल होते हैं। देखिए एनोड, कैथोड, एनोड गेट और कैथोड गेट। तो इस तरह से दो, तीन, चार और पाँच टर्मिनल का भी कंपोनेंट हो सकता है। और ये हमारा सॉकले डायोड है और ये हमारा लाइट एक्टिवेटेड SCR है। तो ये हमारे thyristor फैमिली के कंपोनेंट हो गए।
इससे और भी कई टाइप के हमारे कंपोनेंट होते हैं, लेकिन हमने कुछ यहाँ पर ये लिमिटेड दिखाया। आप देख सकते हैं फिगर में ये हमारा SCR कुछ दिखने में इस तरह से होता है। ये जैसे वोल्टेज रेगुलेटर होता है या मॉसफेट की तरह ये दिखने में इस तरह होता है, लेकिन इसको हम नंबर से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। इसकी पूरी स्पेसिफिकेशन डेटा शीट में दी गई होती है। ये कुछ इस तरह से भी होता है और कुछ इस तरह से भी हमारा SCR होता है। दोस्तों ये SCR का एक सिंबल है। ऐसे हमने डायोड की तरह बनाया जिसमें एक टर्मिनल एनोड होता है, दूसरा टर्मिनल कैथोड होता है और यहाँ पर एक गेट होता है इसमें। और ये, ये देखिए इसका एक सिंबल बना है। तो SCR एक फोर लेयर सेमीकंडक्टर मटेरियल का बना हुआ Electronics device होता है। मतलब एक Electronics device है जो फोर लेयर का होता है और जिसमें इसमें लेयर कितनी होती हैं, लेयर होती हैं फोर, टर्मिनल कितने होते हैं, टर्मिनल होते हैं थ्री एंड जंक्शन, इसमें जंक्शन भी होते हैं three, J one, J two and J three. Terminal कितने होते हैं इसमें, पी एन पी एन, ये हमारी लेयर हो गई। टर्मिनल कितने हो गए, एनोड, कैथोड एंड गेट, ये हमारे थ्री टर्मिनल हो गए, एनोड, कैथोड एंड गेट। तो दोस्तों इसमें तीन टर्मिनल एनोड कैथोड, और ये एक यूनिडायरेक्शनल डिवाइस होती है, मींस इसमें करंट सिर्फ एक ही डायरेक्शन में फ्लो हो सकता है। जो करंट फ्लो होता है वो होता है एनोड से कैथोड की तरफ, एनोड से कैथोड की तरफ। तो दोस्तों इस तरह से आपने देखा, ये इसका सिंबल हो गया, इसका ये डायग्राम हो गया और ये दिखने में कुछ इस तरह से होते हैं। अब बात करते हैं इसके कंस्ट्रक्शन की। तो दोस्तों इसके कंस्ट्रक्शन में क्या है कि इसमें हमें पता है इसमें थ्री थ्री टर्मिनल होते हैं, फोर लेयर होती हैं और थ्री जंक्शन होते हैं। एनोड thyristor का एक बेसिक टर्मिनल है, ये जो ये बेसिक टर्मिनल है और जिसमें इलेक्ट्रिक करंट डिवाइस में एंटर करता है। करंट यहाँ से एंटर करेगा और कैथोड से बाहर निकलेगा और गेट से हम कंट्रोल करते हैं। तो इसमें इलेक्ट्रिक करंट जो है डिवाइस में एंटर करता है और कैथोड से बाहर निकलता है। thyristor में सेमीकंडक्टर मटेरियल की डोपिंग एक समान नहीं होती। जो इसकी लेयर हैं इनकी सभी की डोपिंग एक समान नहीं होती है, सभी की डोपिंग अलग अलग होती है और सभी की चौड़ाई जो इसकी जो जो लेयर है इसकी मोटाई भी अलग अलग होती है। गेट तथा एनोड की तुलना में, मतलब जो ये गेट है ये वाली लेयर और इसके बाद जो एनोड है इसकी तुलना में कैथोड जो है हाईली डोप्ड होता है, इसकी डोपिंग ज़्यादा होती है। और बीच में जो ये लेयर है एन वाला, ये एन लेयर है, इस लेयर की डोपिंग सबसे कम होती है और कम डोपिंग के साथ साथ इसकी मोटाई भी बहुत कम होती है। इसीलिए इसमें क्या है, कम डोपिंग और पतला होने की वजह से लो वोल्टेज पर भी ये इसमें आसानी से ब्रेकडाउन हो जाता है। बस यही है, और गेट से इसको हम कंट्रोल कर लेते हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि ये वर्क कैसे करता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं, हमें पता है कि ये फोर लेयर और थ्री टर्मिनल डिवाइस है, इसमें तीन तीन जंक्शन होते हैं। तो SCR जो है सिलिकॉन सेमीकंडक्टर मटेरियल का बना हुआ होता है। ये किसका बना होता है, सिलिकॉन का।
सिलिकॉन का, जिसमें हम एनोड को पॉजिटिव, सबसे पहले हम एनोड को पॉजिटिव करते हैं और कैथोड को निगेटिव करते हैं, और इसमें गेट को हम अभी ओपन रखते हैं, गेट पे कुछ भी नहीं करते हैं। तो इस वाली कंडीशन में क्या है, ये फॉरवर्ड बायस हो जाएगा और कंडक्ट करने लगेगा। कंडक्ट करेगा तो ये करंट जो है एनोड से कैथोड की तरफ फ्लो होने लगेगी, ठीक है। अगर हम एनोड को निगेटिव कर दें, हमने एनोड को निगेटिव कर दिया और कैथोड को पॉजिटिव कर दिया, ठीक है, तो यह जो है रिवर्स बायस में हो जाएगा। और रिवर्स बायस में हो जाएगा तो क्या होगा, इसमें करंट फ्लो नहीं होगी, ये कंडक्ट नहीं करेगा। SCR जो है करंट है वो एनोड से कैथोड की तरफ ही फ्लो होती है, एक डायरेक्शनल में, एक डायरेक्शन में एनोड से कैथोड की तरफ। इसीलिए इस डिवाइस को हम यूनिडायरेक्शनल डिवाइस भी कहते हैं। यूनिडायरेक्शनल होने की वजह से यह SCR rectifier की तरह भी, ये हमारा रेक्टिफायर की तरह की तरह भी वर्क करता है और ये यूनिडायरेक्शनल होता है, रेक्टिफायर की तरह वर्क करता है। और रेक्टिफायर क्या करता है, एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है। तो रेक्टिफायर SCR से भी हम रेक्टिफायर बना सकते हैं और ये एसी टू डीसी कन्वर्ट कर सकता है। तो दोस्तों SCR में जो तीन मोड होते हैं, एक होता है हमारा फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड, या इसको हम ऑफ स्टेट भी बोलते हैं, और एक होता है हमारा फॉरवर्ड कंडक्शन मोड, और एक होता है रिवर्स ब्लॉकिंग मोड। तो दोस्तों अभी बात करते हैं फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड में। इसमें हम क्या करते हैं, ये तीन जंक्शन हैं, J one, J two and J three. हमने क्या किया, इस पे एनोड पे पॉजिटिव कर दिया और कैथोड पर इसके हमने निगेटिव कर दिया। अब क्या करेंगे, जब ये हमने इसको पॉजिटिव कर दिया तो जंक्शन जो J1 है, क्योंकि इधर P है यहाँ N है, इधर से ये हमारा हो जाएगा फॉरवर्ड बायस, फॉरवर्ड बायस। और ये वाला जंक्शन J3 है, क्योंकि यहाँ पर N है और ये निगेटिव है, तो ये भी हमारा हो जाएगा फॉरवर्ड बायस। लेकिन ये वाला जो टर्मिनल है, बीच वाला N लेयर है, ये J2 junction है, ये हमारा रिवर्स बायस हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा रिवर्स बायस। तो इस वाली कंडीशन में क्या होगा, जो गेट है अभी हमारा ओपन है, गेट क्या है हमारा, गेट जो है ओपन है। तो इस कंडीशन में क्या होगा, ये फॉरवर्ड बायस तो होगा, लेकिन एक जंक्शन रिवर्स बायस में है, तो ये हमारा क्या है, इसमें करंट फ्लो नहीं होगी, क्योंकि junction J2 reverse bias में, तो इसमें माइनॉरिटी कैरियर की वजह से के कारण कुछ करंट फ्लो होगी, जो बहुत ही स्मॉल करंट होगी, ठीक है, इसकी जो क्वांटिटी है बहुत कम होगी। तो इस समय गेट ओपन है, इसलिए इसमें इसीलिए इसको हम क्या बोलते हैं, फॉरवर्ड ब्लॉकिंग स्टेट या ऑफ स्टेट, क्योंकि इसमें ये कंडक्ट नहीं कर रहा है। इसके दो जंक्शन तो फॉरवर्ड बायस हो गए, लेकिन तीसरा जंक्शन रिवर्स बायस में है, तो इसीलिए इसको हम बोलते हैं ब्लॉकिंग। इसमें करंट को ब्लॉक कर देगा, सिर्फ माइनॉरिटी कैरियर की वजह से स्मॉल करंट फ्लो होगी। ये तो हो गया हमारा फॉरवर्ड ब्लॉकिंग स्टेट, ठीक है। अब हम बात करते हैं इसके फॉरवर्ड कंडक्शन मोड की। तो दोस्तों फॉरवर्ड कंडक्शन मोड या ऑन स्टेट, इसी में ही हमारा SCR वर्क करता है ऑन स्टेट में। अब हम क्या करेंगे, इसमें एनोड को पॉजिटिव सप्लाई दे दी, कैथोड को निगेटिव सप्लाई दे दी, ठीक है। और गेट को हमने क्या किया, यहाँ पर पॉजिटिव वोल्टेज अप्लाई कर दिया, जो पॉजिटिव गोइंग पल्स दे दी हमने। इसमें हमने गेट पे क्या किया, गेट पर पॉजिटिव गोइंग पल्स पल्स दे दिया। तो अब क्या होगा, J one junction, J two and J three, इसमें जे वन तो हमारा फॉरवर्ड में रहेगा पहले पता है, और जे थ्री भी हमारा फॉरवर्ड में रहेगा, लेकिन जे टू जंक्शन भी जब हमने इस पर गेट पे पॉजिटिव पल्स दी, उसकी वजह से ये भी हमारा फॉरवर्ड बायस में है। तो तीनों जंक्शन फॉरवर्ड बायस में हो गए। इस कंडीशन में क्या है, फॉरवर्ड बायस होने की वजह से एनोड करंट जो है तेज़ी से फ्लो होगी, इसकी वजह से, क्योंकि ये हमारा फॉरवर्ड हो गया। तो इसमें एनोड करंट जो है एनोड से कैथोड की तरफ फ्लो होगा, डिवाइस का जो ये रेजिस्टेंस है वो कम हो जाएगा और करंट फ्लो होगी होने लगेगी, और इसके अक्रॉस जो वोल्टेज है वो भी कम हो जाएगा। वो हम आपको आईवी characteristics में दिखाएंगे। और करंट की वैल्यू जो है बहुत तेज़ी से बढ़ जाती है, जो करंट है वो इंक्रीज होगा, करंट इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। तो SCR जो है ये ये जो कंडीशन है ये वाली, ये फॉरवर्ड कंडक्शन मोड है और मेनली SCR इसी मोड में वर्क करता है ऑन स्टेट में। तो हम SCR को किससे कंट्रोल करते हैं, गेट से। तो दोस्तों ये तो हो गया हमारा फॉरवर्ड कंडक्शन। अब बात करते हैं रिवर्स ब्लॉकिंग मोड की। इसमें क्या होगा, junction J one, J two and J three, ये हमारा ये रिवर्स बायस हो जाएगा, ये हमारा और ये वाला ये हमारा रिवर्स बायस हो जाएगा, और ये बीच वाला जो है फॉरवर्ड बायस होगा। क्योंकि इसमें हमने यहाँ पर क्या किया, इसकी जो बैटरी है इसकी इसकी हमने निगेटिव कर दिया और इसको पॉजिटिव कर दिया। तो ये हमारा क्या है, जब junction J one J three reverse bias में होंगे होंगी तो SCR में करंट फ्लो नहीं होगी, क्योंकि रिवर्स बायस में करंट फ्लो नहीं होता है। तो ये क्या है, हमारा रिवर्स बायस आ जाएगा, इसमें करंट फ्लो नहीं होगी। और ये रिवर्स ब्लॉकिंग मोड में करंट बहुत कम फ्लो होती है, वो माइनॉरिटी कैरियर के कारण, जो बहुत ही स्मॉल करंट फ्लो होती भी है वो हमारा माइनॉरिटी कैरियर के कारण होती है, क्योंकि इसका ग्राफ कुछ इस तरह से बनता है, ऐसे ऐसे। तो जो ये करंट है ये हमारा माइनॉरिटी माइनॉरिटी कैरियर की वजह से फ्लो होती है। और एक लिमिट के बाद अगर हम रिवर्स वोल्टेज बढ़ा दें, ये जो वोल्टेज है इसको हमने बढ़ा दिया, तो क्या है, ये करंट बहुत तेज़ी से फ्लो होगी। देख रहे हैं आप यहाँ पर ये करंट बहुत तेज़ी से इधर फ्लो होने लगा। तो ये जो करंट है इसे हम क्या बोलते हैं, रिवर्स बायस में तो इसको क्या यहाँ पर ब्रेकडाउन हो जाता है और करंट तेज़ी से फ्लो होने लगी। इसे हम बोलते हैं ब्रेकडाउन वोल्टेज बी बी आर, ये ये ब्रेकडाउन वोल्टेज होती है, ठीक है। तो इस तरह से आपने देखा कि ये रिवर्स ब्लॉकिंग मोड में आ गया। और इसमें अब बात करते हैं इसके आईवी characteristics की, कि देखिए यहाँ पर हमने देखा था कि जब हमने रिवर्स वोल्टेज बढ़ाया, इसमें जंक्शन जे वन और जे थ्री ये हमारा रिवर्स बायस में थे, तो ये देखिए ये करंट फ्लो हो रही धीरे धीरे, ये जो करंट है रिवर्स लीकेज करंट है यहाँ पर। और फिर जब हमने रिवर्स बायस में वोल्टेज और बढ़ा दिया तो ये रिवर्स ब्लॉकिंग है और फिर एकदम करंट ये यहाँ पर ब्रेक डाउन हो जाएगा इस जगह पर, तो ये फिर करंट बहुत तेज़ी से बढ़ेगी। तो ये तो आपको समझ में आया। ऐसे ही यहाँ पर हमारा फॉरवर्ड ब्लॉकिंग में यहाँ पर क्या है, ये हमने वोल्टेज बढ़ाया एनोड पर और कैथोड पर निगेटिव लगाया, तो ये धीरे धीरे ए माइनॉरिटी कैरियर की वजह से, जो जंक्शन जे टू में माइनॉरिटी कैरियर उसकी वजह से ये हमारा करंट फ्लो हो रहा है। ये रिवर्स, ये हमारा जो है माइनॉरिटी कैरियर की वजह से लीकेज करंट है, इसको बोलते हैं हम फॉरवर्ड लीकेज करंट। लेकिन जैसे ही हमने गेट पर पल्स दिया तो ये एकदम से इसका क्या है, रेजिस्टेंस कम हो जाएगा और ये वोल्टेज ड्रॉप कम होकर और ये करंट तेज़ी से ऐसे बढ़ेगी। तो ये यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से। अगर हमने गेट वोल्टेज को थोड़ा और बढ़ा दें तो ये इसका ब्रेकडाउन जो है जल्दी से होने लगेगा, कम वोल्ट पे होने लगेगा। तो यही है। यहाँ पर अब बात करते हैं इसमें होल्डिंग करंट और लैचिंग करंट। होल्डिंग करंट क्या है, SCR के टर्न ऑन होने के बाद, SCR टर्न ऑन तो हो गया लेकिन उसको कंटिन्यू उसको ऑन रखना है, तो उसके लिए मिनिमम एनोड करंट की, की जो ज़रूरत होती है, वो जो क्वांटिटी है उसे हम बोलते हैं होल्डिंग करंट, जिससे कि ये हमारा ऑन बना रहे। मिनिमम करंट जो है कितनी रिक्वायरमेंट है एनोड करंट की, उसको उसको हम होल्डिंग करंट बोलते हैं। अब बात करते हैं लैचिंग करंट। तो SCR को ऑन होने के लिए मिनिमम एनोड करंट की कितनी ज़रूरत है उसे हम लैचिंग करंट कहते हैं। और लैचिंग करंट की वैल्यू होल्डिंग करंट से ज़्यादा होती है। आप देख सकते हैं ये होल्डिंग करंट है, इसकी वैल्यू कम है यहाँ पर, और ये हमारा लैचिंग करंट है। तो लैचिंग करंट की वैल्यू ज़्यादा होती है होल्डिंग करंट से। और लैचिंग करंट क्या ऑन रखने के लिए मिनिमम ऑन ऑन होने के लिए कितना करंट चाहिए ये उस पर डिपेंड करता है। बाद में हम चाहें तो गेट वोल्टेज हटा लें, एक बार SCR टर्न ऑन हो गया तो फिर गेट वोल्टेज का कोई रोल नहीं रहता है। तो दोस्तों इस तरह से आपने देखा, आपको समझ में आया होगा। गेट करंट की वैल्यू जो है बढ़ने से SCR में ब्रेकडाउन जल्दी हो जाता है, क्योंकि ये देखिए यहाँ पर गेट करंट की वैल्यू यहाँ पर जीरो थी, उसके बाद हमने कुछ कम कर दिया और कम कर दिया तो यहाँ पर जल्दी से जो ये बी है, जो ये ब्रेक ओवर वोल्टेज है, ये इसकी वैल्यू जो है ये जल्दी ब्रेक डाउन हो जाएगा। यहाँ पर यहाँ पर ऐसे जाएगा और ये एकदम से करंट इंक्रीज हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आपने देखा कि कैसे। आप बात करते हैं इसके एप्लीकेशन की। तो दोस्तों SCR के बहुत सारे एप्लीकेशन है, बहुत सारे सर्किट में यूज किया जाता है। SCR का यूज जो एसी वोल्टेज स्टेबलाइजर में किया जाता है, इसका यूज स्विचिंग में किया जाता है हाई फ्रिक्वेंसी पर, हाई वोल्टेज हाई करंट पर। इसका यूज चॉपर में किया जाता है, इन्वर्टर में किया जाता है, एयर ट्रैफिक कंट्रोल में किया जाता है, पावर कंट्रोल सर्किट में किया जाता है। इसका यूज जो है मोटर की स्पीड कंट्रोल करने के लिए जाता है, रेक्टिफिकेशन में इसका यूज़ किया जाता है। इस तरह से इसके बहुत सारे एप्लीकेशन हैं।
तो वहाँ पर इसका यूज़ किया जाता है। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आप समझ में आया होगा, आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। हम इसके बाद एक SCR के प्रैक्टिकल का भी वीडियो बनाएंगे। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। Thank you.